हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग WOMEN'S ASIA CUP T twenty international की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Sri Lanka women versus Malaysia women's के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि इस टूर्नामेंट के वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। देखो कल से R C A T twenty T ten शुरू हो रहा है, इसके साथ साथ यहाँ से ई सी टी टेन शुरू हो रहा है, इसके साथ साथ जूनियर टी ट्वेंटी चल रहा है, बुखातिर फिफ्टी ओवर्स चल रहा है, के सी सी टी ट्वेंटी चल रहा है। सारे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, तो कहीं पर जाने की जरूरत नहीं। आप लोग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है direct F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाती है। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में आठ बजकर तीस मिनट पर सिलहट डिस्ट्रिक्ट स्टेडियम सिलहट में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट वैसे तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, अच्छे खासे रन बनने चाहिए, शॉर्ट बाउंड्रीज भी है, एवरेज ऐसे 120 रन के प्लस स्कोर बन सकता है। लेकिन कंडीशन यही है कि श्रीलंका अगर पहले बैटिंग करवाएगी तो एक अच्छा और डिसेंट स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। श्रीलंका का इस टूर्नामेंट के अंदर हाईएस्ट स्कोर 156 का रहा है, तो ये स्कोर कर सकती है। आ, बाकी मलेशिया की पहले बैटिंग आई तो देखो इनका क्या है ना, मैंने यहाँ से इनकी ऑलरेडी तीन मैचेस हो गई है, तीनों ही मैचेस के मैंने रिकॉर्ड देखो, ये बीस ओवर्स पूरी खे-, पूरी खेलती है, यानी कि विकेट्स नहीं गिरती, हालांकि रन्स भी नहीं बनाती यहाँ से, हो सकता है ऐसा सत्तर से अस्सी रन भी बनाए, लेकिन इनकी विकेट्स जल्दी नहीं गिरती। ये आपको थोड़ा सा नोटिस करना है, क्योंकि ये, अ, मिस के बहुत ही धीमी गति से खेलती है, लेकिन अपनी विकेट्स नहीं देती जल्दी, तो ज़्यादा विकेट्स गिरने की संभावना थोड़ी सी कम रहेगी। श्रीलंका ने अभी तक तीन मैच खेले, जहाँ से दो मैच जीते हैं, एक मैच हारी है। ओपनिंग में ऐसे हर्षिता मडवी और चमे, अ, चमारी अट्टापट्टू दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। देखो ओप-, अ, चमारी की बात करूँ तो काफ़ी बड़ी प्लेयर यहाँ पर सेंचुरी तक लगा चुकी है। यहाँ पर, अ, टी टेन, टी ट्वेंटी की बात करूँ तो इंटरनेशनल यहाँ से टीम की कैप्टनशिप भी करवाए। अ, तो एज अ प्लेयर के साथ ऐसे तो देखो इनके साथ ही जाना है हमें, एज अ प्लेयर तो लेके जाना ही है। इवन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के चॉइस है, लेकिन जिस तरह से, अ, जिस तरह से अभी तक का परफॉर्मेंस रहा है, अ, इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करना थोड़ा सा रिस्की रह सकता है। हालांकि, अ, यही एक उम्मीद रहेगी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की। सेफ चॉइस की बात करूँ तो अटापट्टू ही रहेगी, लेकिन आप लोग यहाँ पर किसी और प्लेयर के ऊपर भी रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। जैसे कि आज से श्रीलंका पहले बैटिंग करवाती है तो आप लोग ऐसे मडवी को ट्राई कर सकते हैं। मडवी ने लास्ट मैच के अंदर इक्यावन रन किए थे, इससे पहले सैंतीस किए, इससे पहले छब्बीस किए। तो एज ए प्लेयर तो इंपॉर्टेंट है, इवन इनके ऊपर भी आप रिस्क ले सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का। बाकी हसीनी परेरा ने पहली मैच के अंदर ट-, तीस रन किए थे। बाकी पिछली दो मैच की बात करो तो दो रन और छः रन, ओवरऑल करीबन बारह की एवरेज है, पाँच सौ तीन रन है इक्यावन मैच के अंदर।
ठीक ठाक है, लेकिन इस मैच के लिए अगर पहले बैटिंग आती है तो यहाँ से इनको जरूर लेके जाना है, हसीनी परेरा को इनको डेफिनेटली लेके जाना है। यहाँ से नीलाक्षी डी सिल्वा ने उनचालीस रन के लिए लास्ट मैच के अंदर, लेकिन बैटिंग ऑर्डर चौथे नंबर पर है तो शायद बैटिंग आने की संभावना थोड़ी सी कम रहेगी। और इनकेस अगर श्रीलंका अगर चेजिंग करवाएगी तो तो शायद ही यहाँ पर इनकी बैटिंग आ सकती है नीलाक्षी डी सिल्वा को। तो इनको क्या करना है ना, अगर श्रीलंका पहले गेंदबाजी करवाए तो इनको हमें ड्रॉप करना है। यहाँ पर नीलाक्षी डी सिल्वा को हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं। ओशाड़ी राणा सिंह के वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। वन यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की एक अच्छी चॉइस है। पहले मैच के अंदर तीन विकेट निकाली थी, दूसरी मैच के अंदर विकेट लेस रही। बाकी ओवरऑल फिफ्टी टू मैच के अंदर फोर्टी एट विकेट्स है, इनके ऊपर भरोसा पूरा कर सकते हो। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी है सर, पहली गेंदबाजी तो आती है तो बिल्कुल आप लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। नुथ्या नुथ्या गना को मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा यहाँ पर, क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे, लेकिन इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है। हालांकि एक चीज़ हो सकता है आपको यहाँ पर कैचिंग से स्टंपिंग से पॉइंट्स दे सकती है, लेकिन यहाँ पर विकेट कीपिंग कौन करवाएगा इन दोनों में से, यहाँ पर आ, संजीवनी करवाएगी या फिर ऐसे कौशानी नुथ्यांगाना करवाएगी, ये आपको टॉस के बाद मालूम पड़ेगा। और टॉस के बाद ये सारी अपडेट आपको टेलीग्राम में मिलेगी, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, क्योंकि अपडेट वगैरह और ये सारी जो चीज़ें रहती है, छोटी छोटी जो चीज़ें रहती है जो आपको विनिंग में काफ़ी अच्छी हेल्प हेल्पफुल होती है, तो ये सारी डिटेल आपको टेलीग्राम में मिलती है, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। और बाकी इनके बारे में थोड़ा सा बाद में ही बात करते हैं। वैसे देखो इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, तो शायद तो लेने के जाने का कोई मतलब बनता नहीं है। हालांकि इन दोनों में से कोई भी विकेट कीपिंग करवाएगा तो हम लोग दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो। बात करें ऐसे दिलहारी वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, क्या विकेट्स वगैरह पिछले दोनों मैच के अंदर निकाल रही है, प्लस यहाँ से ओवर्स पूरी करवा रही है। लास्ट मैच के अंदर पूरी ओवर्स की, इससे पहले दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी लेकिन दो विकेट निकाले, तो, तो इंपॉर्टेंस रहेगी यहाँ पर। सुगंधिता कुमारी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी, तीनों मैच के अंदर विकेट निकाले। देखो पहले गेंदबाजी ऐसे श्रीलंका करवाती है तो ये सारे बॉलर्स को हमें लेके जाना है, भले आप लोग एक आधे बैट्समैन को कम करो लेकिन ऐसे बॉलर्स को पूरे लेना है यहाँ से। इनोका राणावीरा इंपॉर्टेंस रहेगी, पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाले। ऐसे कुला कुला सूर्या ने लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले, तो ये भी एक अच्छी चॉइस बन सकती है। स्टार्टिंग में ऐसे सुगंधिता कुमारी और ऐसे ओ राणा सिंह के स्टार्ट कर रहे हैं। डेथ ओवर्स में ऐसे आर राणावीरे और ऐसे सी अट्टापट्टू डेथ ओवर्स में गेंदबाजी के लिए आए थे। और बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिल रहे हैं, तो टेलीग्राम से जुड़ना अनिवार्य हो गया आपके लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। बाकी अभी के लिए बात करें हम लोग ऐसे मलेशिया वुमेन्स की, तो जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि विकेट्स नहीं दे रही है जल्दी, I think शायद इनकी हाईएस्ट विकेट अगर तक अभी तक गिरी है तो वो चार विकेट गिरी है। आ, तो विकेट नहीं दे रही है, बीस ओवर्स पूरी खेल रही है। और मिस के यहाँ पर इन्होंने तैंतीस रन किए थे दुराई सिंघम ने, तो उन्होंने लगभग फिफ्टी थ्री गेंदें ली थी, तो तिरपन गेंदें खेल कर यहाँ पर तैंतीस रन किए थे, तो उस लेवल की बैटिंग कर रहे हैं। तो ज़्यादा बैटिंग से तो कोई एक्सेप्टेशन रहेंगी, लेकिन ऐसे दुराई सिंघम जो है बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही करवा रही थी, तो एज ए प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगी, टीम की कैप्टनशिप करवा रही है और हमें एज ए प्लेयर ही उनको लेके जाना है। बाकी एल्सा हंटर ने पहले मैच के अंदर उनतीस रन किए थे और पिछले दोनों मैच के अंदर आठ और नौ रन करती हुई आ रहा तो मीन्स के ओके ओके है, इतना कुछ खास परफॉर्मेंस तो रहा नहीं है, लेकिन वैसे भी हमें टॉप के ही प्लेयर लेने हैं इनके, जो भी अगर बैटिंग से आप लेना चाह रहे हो तो इनके टॉप के ही लेना, क्योंकि गेंदें खराब करेगी लेकिन रन थोड़े बहुत ज़रूर जरूर मार के दे, दे सकती है। मास एलिस तो ओके ओके रहेंगी।
बाकी बात करें ऐसे माहिरा इस्माइल को, इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो, ओवर्स पूरी करवा रही है। पिछले दो मैच के अंदर विकेट्स भी निकाल रही है, इवन पहले मैच के अंदर भी विकेट निकाली थी। एक ही मैच अभी तक उनका ऐसा गया जहाँ पर विकेट ना मिली हो। ओवरऑल तेरह मैच के अंदर सात विकेट है, तो भरोसा कर सकते हो। एच हाशमी ओवर्स पूरी करवा रहे लेकिन विकेट्स वगैरह तो इनको मिल नहीं रही। बाकी ओवरऑल सड़तीस मैच के अंदर तेरह विकेट है, डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। बाकी अना नजवा ओके ओके रहेंगी, हालांकि दिखेंगे आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से, I think शायद विकेट कीपिंग सेक्शन से आप लोग इनके साथ भी जा सकते हो। बाकी नूर अरायना नश नशा की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर भी दो ओवर्स की गेंदबाजी की, इससे पहले ओवर्स पूरी करवा रही है। विकेट्स वगैरह की बात करें तो इकतीस मैच के अंदर इक्कीस विकेट है। Left arm left handed batting के साथ ऐसे राइट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडो गेंदबाज करें तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो एक टाइम। बाकी शशा आजमी वेरी इंपॉर्टेंट, ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। इक्कीस मैच के अंदर इक्कीस विकेट है और पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट्स भी निकाल रही है, इवन पूरी ओवर्स कर रही है, हर, हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा रही है। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, डेथ ओवर्स वगैरह में भी आ सकती है। नूर एच जकरिया ओके ओके रहेंगे, इनको रिस्क के तौर पर ट्राई करना है। आ, बात करें ऐसे आयशा एलिसा तो इनको डिफरेंस में ट्राई कर सकती है। वैसे तेरह मैच के अंदर दस विकेट है और पिछले दोनों मैच के अंदर चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करवाई है, तो भरोसा कर सकते हो। बाकी डी श्रद्धा ने एक बार यहाँ पर दो विकेट निकाले थे, इसके बाद या इससे पहले उनको विकेट्स मिली नहीं है। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलते हैं, तो जल्दी से जाके आपको टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं।
तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो मैं यहाँ से संजीवनी के साथ जाऊंगा क्योंकि यही एक जड़ी बूटी है जो हमको यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से अच्छी पिक मिल सकती है। बाकी नजवा काफ़ी नीचे बैटिंग करेगी, ऐसे नुथिया नुथिया गाना की बैटिंग आने की संभावना काफ़ी कम है, लेकिन I think शायद ऐसे संजीवनी विकेट कीपिंग करवाएगी। बैटिंग सेक्शन में से ऐसे एन डी सिल्वा, ई हंटर और यहाँ से एच मडवी को मैंने लिया है। यहाँ पर आप लोग एच परेरा को ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे अटापटो रहेंगे, इनके साथ ऐसे दुराई सिंघम, के दिलहारी और ऐसे एम इस्माइल को मैंने लिया हुआ है। बाकी ऑप्शन इतना कुछ खास है नहीं। बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो ऐसे एस अजमी, आई राणावीरा और ऐसे ओ राणा सिंह को मैंने लिया हुआ है। यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पर दुराई सिंघम या फिर एम इस्माइल की जगह पर आप लोग यहाँ पर एक बॉलर्स ज़्यादा लेना चाहो तो ऐसे ए काला सूर्या को ले ले सकते हो। लेकिन यहाँ पर फिर आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजवा को लेना पड़ेगा क्योंकि चार प्लेयर ऑलरेडी मलेशिया के हो जा रहे हैं, तो शायद यहाँ पर मैं आ, काला सूर्या को लेने रहा हूँ। बाकी आप लोग चाहो तो ये कुछ चेंजेस कर सकते हो जो मैंने आपको बताया। और टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी, कैप्टन रहेंगी ऐसे आई राणावीरे और वाइस कैप्टन ऐसे अटापटू को किया। देखो अटापटू वैसे काफ़ी बड़ी प्लेयर है, लेकिन जिस तरह से इस टूर्नामेंट के अंदर परफॉर्मेंस रहा है इस तरह से शायद ही इनको पिक कर सकते हैं। लेकिन अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करवाएगी तो मेरी कैप्टन यहाँ पर अटापटू हंड्रेड परसेंट रहेगी। अगर पहले बैटिंग करवाएगी तो। ओवर्स पहले करवाती है ऐसे मलेशिया पहले बैटिंग करवाती है तो ऐसे राणा वीरा मेरी कैप्टन रहेगी, या से ओ राणा सिंह, इनको आप लोग कर सकते हो। ये कुछ प्लेयर है जिनको आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी मलेशिया टीम से अगर किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो आपके लिए दुराई सिंघम बेस्ट चॉइस है, क्योंकि ये ओपनिंग भी आएगी और ओवर्स भी पूरी करवाएगी। बाकी अभी के लिए टीम की बात करूँ तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे कि ये जो टीम है ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाती है। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आपको करना क्या है, आपको पूरा वीडियो देखना है, अच्छे से एनालिसिस करना है, अच्छी टीम बनाना है, अच्छी, अच्छी विनिंग करना है। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।